चीनू के जाने के बाद घर कितना सूना सूना हो जाएगा नहीं?
कहो तो मैं रिटायर हो जाऊँ?
अभी एजुकेशन लोन और रिटायरमेंट के खर्चे? ना बाबा ना।
और अगर रिटायरमेंट ऑलरेडी सिक्योर्ड हो तो?
तो फिर हो जाओ रिटायर। <laughs> और वैसे भी शाम की चाय साथ पीना काफ़ी रोमांटिक है नहीं?
चले। स्मार्ट लोगों की क्लियर है प्रायोरिटी, बाकी सब बाद में। सेकेंड इनिंग से पहले LIC।
नमस्ते, मेरा नाम सिद्धांत है और आप The Lallantop देख रहे हैं। एक फरवरी को बजट आ चुका है और दो फरवरी को जो अखबार आए हैं हमारे सामने, भारत के कुछ प्रमुख अखबार जिनकी रीडरशिप लोगों में ज़्यादा है, तो उन पर हम बातचीत करने आए हैं कि उन अखबारों में क्या छपा है, उन अखबारों में क्या लिखा गया है और बजट को लेकर उन अखबारों ने कैसी जानकारियाँ परोसी हैं। तो सबसे पहले बहुत ज़्यादा भूमिका न बांधते हुए मैं सबसे पहले दैनिक जागरण हिंदी का अखबार है उसका रुख करूंगा। तो इन्होंने हेडिंग दी है अर्थव्यवस्था का टीकाकरण, जो इनका फ्रंट पेज है आसमानी रंग का है, उसमें मतलब देख सकते हैं आप नरेंद्र मोदी की फ़ोटो है और पेड़ को नरेंद्र मोदी जांच रहे हैं और nirmala sitharaman इंजेक्शन वगैरह लगा रही हैं। और अर्थव्यवस्था का टीकाकरण लिखने के बाद तमाम जो बातें हैं उन्होंने उसको कंसाइज करके लिखा है। उसके बाद खजाना भरने के लिए आम लोगों पर अतिरिक्त बोझ नहीं है, बजट के जरिए हवाले से उन्होंने ये बात कही है। और Health Sector के लिए जो बजट की सबसे खास बात कही जा रही है, जो 137% की वृद्धि जो बजट में की गई है Health Sector के, उसको सबसे बड़ा गेम चेंजर इन्होंने माना है। और पाँच वर्षों के राजकोषीय प्रबंधन का रोड मैप। अब कोविड में ये सरकार को पता चलता है कि बजट, health budget को किस तरह से एलोकेट किया जाए कोविड के बाद, क्योंकि वैक्सीन के लिए भी सरकार ने पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए की बात की है, तो उसको भी बात की है। साथ ही उन्होंने वित्त मंत्री बजट पढ़ती गई, शेयर बाजार झूमते गए, उन्होंने ऐसी बात भी कही है यहाँ पे। शेयर बाजार कल 2000 पॉइंट की बढ़त के साथ बंद हुआ था। और कल का अगर खर्चा पानी जो हमारा एक नया शो है दो हफ्ते से चेक कर रहे हैं हम, तो उसको अगर देखेंगे तो इसमें हमने ये ओपन किया है कि शेयर बाजार क्यों इतना खुश दिखा है कल, और अभी लगभग ये दो तीन दिन शेयर बाजार की रैली चलने वाली है। अंदर के पन्नों में भी स्वस्थ भारत के Health Sector को उन्होंने बात की, की है। खेती, जो खेती और किसानी और कृषि उद्योग में जो सेक्टर, इस सेक्टर में जो एलोकेट किया गया है उस पर उन्होंने बातचीत की है। कुछ विशेषज्ञ आए हैं। अगले में इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए उन्होंने दैनिक जागरण ने बात की है। राजकोषीय घाटा फिस्कल डेफिसिट पे जो बहुत सारी बातें हो सकती हैं दैनिक जागरण ने ये अपने इस अखबार में करने की कोशिश की है। और साथ ही कुछ इनके पास एक धर्मकीर्ति जोशी का चीफ इकोनॉमिस्ट हैं जो क्रिसिल के रेटिंग एजेंसी है, उनका जो कल लेख इंडियन एक्सप्रेस में शायद आया था उसका ही से मिलता जुलता हिंदी में लेख इन्होंने आज प्रकाशित किया है। हिंदुस्तान टाइम्स का रुख करते हैं। आ, इन्होंने ब्रेकआउट किया हिंदुस्तान टाइम्स, अंग्रेजी की बात कर रहे हैं, इन्होंने ब्रेकआउट किया कि बजट हो हुआ कैसा, और जो हेडलाइन है इनकी, और सबसे पहले जिनका एक आधे पन्ने का फ्लैप आता है ये, तो उन्होंने कहा है कि decoding the big numbers in the union budget, और उसके बाद हेल्थ के लिए, वेलबींग के लिए जो सेक्टर है, मार्केट बोरोइंग का जो है, फिस्कल डेफिसिट जो है उसको सिक्स पॉइंट एट परसेंट अगले साल रहेगा, इस साल साढ़े नौ परसेंट पे है, ये बहुत बड़ी घटना है। FDI insurance का इन्होंने जिक्र किया है, और budget test positive for hope, Hindustan Times की लीड हेडिंग है ये इस बजट को लेके। बिग स्पेंड क्या है, उन्होंने बताया है कि सबसे बड़े खर्च सरकार के क्या होने वाले हैं। डिफेंस में चार हजार, चार लाख अठहत्तर हजार crore, consumer affairs and food में दो दशमलव पाँच छः लाख करोड़, होम अफेयर्स में एक दशमलव सिक्स सिक्स लाख करोड़, रूरल डेवलपमेंट में ग्राम विकास क्षेत्र में एक लाख तैंतीस हजार करोड़ और एग्रीकल्चर और फार्मर्स वेलफेयर में एक लाख इकतीस हजार करोड़ और रेलवे में एक लाख दस हजार करोड़, एजुकेशन में तिरानवे हजार करोड़ की बात की है इन्होंने। और हेल्थ को जो बूस्ट दिया है, लगभग लगभग कमोबेश सभी अखबारों में जो हेल्थ के सेक्टर को बजट में बूस्ट दिया गया है, इसको प्रमुखता से रखा गया है। A booster shot for bulls in the best budget day rise. जिन लोगों ने हाल फिलहाल में हंसल मेहता की सीरीज देखी होगी स्कैम 1992, तो वहां पे बताया जाता है कि बुल कौन है बाजार का और बियर कौन है बाजार का, भालू और वो सांड कौन है बाजार का। तो उन्होंने ये साफ साफ बताया है। तो ये बजट के साथ जो शेयर मार्केट कल रिफ्लेक्ट कर रहा था उसको इन्होंने हिंदुस्तान टाइम्स ने काफ़ी ज़्यादा बेहतरी से इस पे बातचीत की है। उसके अलावा हर इन्होंने भी लगभग कमोबेश सारे अखबारों ने एक एक पेज एक एक सेक्टर को दिया है। पर्सनल फाइनेंस पे क्या जा रहा है, हेल्थ के सेक्टर में क्या जा रहा है, टैक्स बर्डन के तौर पे क्या जा रहा है। टैक्स में कोई रियायत नहीं है, ना कोई बदलाव है टैक्स स्लैब्स में इस बजट में। तो टैक्स स्लैब्स के मामले में ये बजट काफ़ी हद तक सूखा माना जा रहा है, क्योंकि लगभग लगभग उसमें कमोबेश कोई चेंज नहीं है। दैनिक भास्कर का रुख करते हैं, हिंदी का अखबार है, बहुत अच्छी रीडरशिप है इनकी भी। ज्ञान जान है तो जहान है और स्वस्थ रहो आत्मनिर्भर बनो, ये जिस निकाला है इन्होंने अपनी हेडलाइन में। स्वस्थ रहो यानी जो Health Sector को एलोकेशन है, और आत्मनिर्भर बनो यानी जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन को जो बढ़ावा देने की नीयत से और आत्मनिर्भर भारत का उस पूरे प्रोजेक्ट का जो बजट है जीडीपी का तेरह परसेंट करने की बात हुई थी बजट में, उसको उन्होंने लिखा है। मध्यम वर्ग को सीधी राहत नहीं, लेकिन कोरोना काल के बावजूद किसी पर अतिरिक्त टैक्स नहीं। और ईपीएफ में सालाना ढाई लाख रुपए से ज़्यादा जमा मिलने वाला ब्याज अब टैक्स के दायरे में। ये एक बड़ी घटना है। कई सारे लोग पीएफ में ईपीएफ में पैसा रखते हैं, ढाई लाख से ज़्यादा रखते हैं अगर साल भर में, तो उस पर टैक्स लगेगा। अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए छूट एक साल बढ़ाई है, इंफ्रा के फंड से भी रियल एस्टेट को बूस्ट देने की बात कही है। और अब इसके बाद दैनिक भास्कर ने आ, कई अगले अगले पेज पे आयकर आयकर दरों की बात की है, शेयर और सोने में मिल सकता है सर्वाधिक रिटर्न, ये ऐसे इन्होंने एक कयास लगाए हैं। बीमा में FDI, गोल्ड के लिए एक्सचेंज की बात की है, अफोर्डेबल हाउसिंग की बात की है, एक्सचेंज एक्ट की बात की, एक्साइज एक्ट में तीन संशोधन की बात की है और मतलब कुल मिलाकर इन्होंने एक दो पेज में मामला उन्होंने समेटने की दैनिक भास्कर ने कोशिश की है। अंदर के पन्नों पे क्या मिलता है दैनिक भास्कर में? दैनिक भास्कर में स्क्रैप पॉलिसी की भी चर्चा है कि स्क्रैप पॉलिसी से ऑटो इंडस्ट्री में पचास हजार जॉब आएँगे और लागत लगभग तीस परसेंट घटेगी, ऐसा दैनिक भास्कर ने कहा है। साथ ही फूड सब्सिडी की बात की है, इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के लिए एसेट मोनेटाइज करेगी, जो उन्होंने नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन की बात की है सरकार ने, उसका भी जिक्र दैनिक भास्कर ने किया है। आ, हमारे सामने अगला अखबार है Times of India, Times group का अखबार है और डबल शॉट इनकी हेडिंग है, डबल शॉट स्पेंडोवैक्स प्लस प्राइवा मैक्स। तो सबसे स्पेंडोवैक्स मतलब आप खर्च बढ़ा रहे हैं, सरकार एक्सपेंडिचर बढ़ा रही है, और प्राइवा मैक्स यानी इनका इशारा शायद इस तरफ है कि प्राइवेटाइजेशन भी सबसे ज्यादा होने वाला है। तो प्राइवेटाइजेशन पे एक हमारा एक अलग वीडियो आने वाला है यूट्यूब पे, उसको देख सकते हैं कि सरकार प्राइवेटाइजेशन कैसे करेगी, और हम कई सारे Lallantop के वीडियो पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। इसके बाद प्राइवेट लिमिटेड करके एक इन्होंने छोटा सा सबहेड लगाया है, प्रोविडेंट एफ एम आईज और P F interest, provident fund पे जो ब्याज लगाने की, टैक्स लगाने की जो बात हो रही है उस पर इन्होंने क्या कहते हैं प्रमुखता से टाइम्स ऑफ इंडिया ने बात की है। Pulling insurance out of the cap and MNC show, insurance को भी एक एमएनसी का रूप देने की तैयारी है insurance सेक्टर को, एक 74% का बूस्ट है, ये भी इसकी चर्चा में है। अब इसके अलावा इन्होंने Nirmala sitharaman का एक इंटरव्यू भी छापा है और जिसमें Nirmala sitharaman ने ये कहा है कि वे we never considered imposing a cess. ये बात उस समय कही जा रही है जब बजट में ही पेट्रोल और डीजल पे फार्म सेस लगाया गया है, लेकिन एक्साइज ड्यूटी घटाई गई है। अब ये नो प्रॉफिट और नो लॉस का भी कहा जा रहा है, इसलिए पता नहीं चलता है कि इस समय सरकार करना क्या चाह रही है। अब यहां पर आ, सी रंगराजन जो आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं और इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल जो पीएम की थी उसके मेंबर रह चुके हैं, उनका एडिटोरियल है इस अखबार में, उस पर इन्होंने रीजनेबली गुड परफॉर्मेंस उसकी है, उनके ओपिनियन को दिया है और कहा है fixing tax devolution at 41% is a good move but this shouldn't be defeated by increasing the cess which which aren't shared by the state. Cess नहीं बढ़ाइए जो आप राज्यों से साझा नहीं करते हैं। आगे सेस बढ़ सकता है कि नहीं बढ़ सकता, इस पर अभी भी मैं हम साफ कह रहे हैं, अभी भी बहुत स्थिति साफ नहीं है। हो सकता है 10-15 दिन बाद, 25 दिन बाद, एक महीने बाद सेस आए नया, तो उस पर अभी बहुत सारी बातें नहीं है।
Centre in true spirit of cooperative federalism must desist from levying cesses. उन्होंने साफ साफ कहा है कि राज्यों सर केंद्र को सेस लगाने से इस समय बचना चाहिए। सामने है अगला अखबार इंडियन एक्सप्रेस और द गेट वेल बजट, स्वास्थ्य को और इकॉनमी को एक शुभकामनाएँ देते हुए अगर बजट की व्याख्या की जाए तो कहा जाएगा गेट वेल सून, इकॉनमी से भी कहेंगे और स्वास्थ्य से भी कहेंगे देश के और लोगों के। तो big spending push blended with bold financial reforms, privatisation को शायद यहाँ पे ज़्यादा तफसीली से रखा जा रहा है। Health Sector की बात है, insurance की बात है, ये तीन ऐसे सेक्टर हैं जो बार-बार आ रहे हैं। अब आप इंडियन एक्सप्रेस के अंदर के जब पन्नों पे जाते हैं तो आ, इन अंदर के पन्नों में तमाम खबरों के साथ ही डिसइन्वेस्टमेंट की बातें हैं, एक पेज पे फिस्कल की बातें हैं और उस क्षेत्र से जुड़े कुछ एक लोगों से वो क्या करते हैं और इस पूरे घटनाक्रम और इस पूरे बजट को कैसे देखते हैं, इस बारे में बातें हैं। जहांगीर अजीज जो हैं वो चीफ इमर्जिंग मार्केट्स के इकोनॉमिस्ट के, जेपी मॉर्गन के इकोनॉमिस्ट हैं और उनका एक है कि एक रिकॉर्डिंग पोस्टपोन कर दी गई है, ओपिनियन के पेज पे आया है। और इसके अलावा अशोक गुलाटी हैं जो इन्फोसिस चेयर प्रोफेसर हैं एग्रीकल्चर के आई सी ए, आई सी आर आई में, तो उनका अशोक गुलाटी का भी एक उन्होंने एडिटोरियल प्रकाशित किया है। साथ में हिंदी का अखबार है अमर उजाला, उन्होंने भी स्वास्थ्य को बे काफ़ी ज़्यादा प्रमुखता से ऊपर रखा है। आत्मनिर्भरता के विज़न जो मोदी का स्टेटमेंट था बजट के बाद जो आया था नरेंद्र मोदी का, उस पर भी उन्होंने बातचीत की है। और बजट के साथ अगला अखबार हमारे पास कौन सा है, आ, है भी कि नहीं यार? हाँ, बस यही अखबार है। इसके अलावा मेरे पास कुछ ई पेपर हैं, मैं चलते चलते मैं उनका जिक्र कर दूं। फाइनेंशियल एक्सप्रेस की अगर बात करें, जो उन्होंने काफ़ी मज़ेदार हेडिंग लगाई है, पंत एंड पुजारा, और नीचे nirmala sitharaman की फोटो है। Big hits include infra play, bank privatisation and large capex and plays defensive with modest revenue expenditure targets. साफ कहा है कि सरकार खर्च करने जा रही है और बिग इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम करने की कोशिश की है बजट से प्राइवेटाइजेशन के द्वारा। इसके अलावा इकोनॉमिक टाइम्स की हेडिंग बड़ी मज़ेदार है। उन्होंने कहा है कि spend it like Sitharaman, film आई थी बेंड it like Beckham, इसका शीर्षक है स्पेंड it like Sitharaman. और इस पर भी मतलब Infra jobs and focus to put on FMCG in fast lane. Infrastructure और जॉब्स डेवलपमेंट को फास्ट लेन में रखने की बात हो रही है। No new tax benefits, dollar finance, rupees, dollar for finance and rupees for PSU bank. Finance sector में डॉलर्स मतलब विदेशी निवेश आएगा और पीएसयू बैंक्स में बीस हज़ार करोड़ की में से जो रिकैपिटलाइजेशन की बात हो रही है उनको बचाने की कोशिश, उनको फिर से संवारने की कोशिश ये करने वाले हैं। तो आज के अखबार बजट में क्या कह रहे हैं ये उसका एक मोटा माटी हिसाब था। कुछ भी चाहिए अखबार ऑनलाइन उपलब्ध होंगे, वहां जाइए, पढ़िए, देखिए, Lallantop भी देखिए। साथ में है जेरी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।